क्योंकि investing simple रखने से आपके advantage में आता है आप जितना complicate करने की कोशिश करेंगे उतना शायद आप ना समझ पाएंगे कि पैसा कहा निवेश हो रहे हैं ना उसे track कर पाएंगे तो निवेश को clean, simple रखें सभी को नमस्कार मैं आपनी राजा और आप देख रहे हैं इन्वेस्मार्ट का ये दिवाली special episode हमारे साथ जुर रहे है कीरतन शाह, कीरतन हमारे show पर बहुत-बहुत स्वागत है दिवाली की शुब कामना है आपको सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि दिवाली के शुब अवसर पर बहुत लोग अपने financial portfolio को review करना चाहते हैं तो उन्हें आप क्या सलहा देंगे? अबनी जी सबसे बहले तो thank you so much मुझे show पे invite करने के लिए और सब viewers को happy Diwali देखे दिवाली में आप जैसे बहुत सारी चीजों की सफाई करते हैं आपके portfolio की सफाई करना ज़रूरी है portfolio की सफाई करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि लोग शायद diversification का सही माहिना नहीं सबस्ते हैं देखे एक mutual fund में 50 stocks होते हैं अगर आप 5 mutual fund ले लेंगे तो overlaps हटा कर भी आपके वाद 200-200 stocks हो जाएंगे primary reason आप mutual fund में पैसा शायद इसलिए लगाते कि fund manager उन 25 या 30 stock में पैसा लगाना चाहता है जिस पर उसे ज्यादा confidence है market से और अगर आपका portfolio 500-200 stocks hold करता है तो market को कैसे बीद कर पाएंगे तो सबसे पहली सलाई यह होगी कि आप over diversify मत कर लिजे आपको शायद 4 या 5 mutual fund या 10 या 12 stocks से ज्यादा की जरूद नहीं है 100 stocks 50 mutual funds की बिल्कुल जरूद नहीं है तो अगर आपके पास बहुत सारे stocks या funds है तो सबसे पहले उसको consolidate करना शुरूद कीजिए over diversification counterproductive हो सकता है दूसरी चीज अपने asset allocation को बन दो दिया अगर आप ज्यादा risk नहीं ले सकते हैं तो ज्यादा से ज्यादा पैसा fixed income में रखने की कोशिश ले सकते हो तो भी calculated risk लेजिए ऐसा ना हो कि आप overboard हो जाते हो क्योंकि market फिलाल तेजी में दिख रहा है और तीसरी स सबसे important सलाई यह होगी कि आप ऐसी कुछ भी चीज में निवेश ना करें जो आपको आपको नहीं समझते तो अगर मुझे ऐसा लग रहे कि यह तीन चीजों का अगर आप ज्यान रखेंगे तो 80-90% आपकी problem ऐसे ही solve हो जाए जी तो आपके लिए दिवाली से सबसे बड़ी सीख क्या है क्योंकि दिवाली के त्योहार से हमें काफी कुछ सीखने को मिलता है जो हम अपने finances को भी apply कर सकते हैं देखे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अगर दिवाली की बात करें तो cleaning जैसे मैंने इस last वाले question में भी कहा एक बहुती important हिस्सा है दिवाली को celebrate करने का तो जब आप अपने finances की भी बात करते तो finance manage करते वक्त यह याद रखिये कि आपको बहुत सारा कचरा sorry for my language पर यह सारा कचरा आपको इखटा करने की जरूरत नहीं है आपको शायद एक term insurance चाहिए आपको एक floater medic claim चाहिए आपके घर के लिए आपको तीन या चार mutual funds में निवेश करना है 10-12 stocks लेने है इससे जादा आपको कहीं पर पी और जाने की जरूरत नहीं है क्यूंकि सिर्फ इतनी च अच्छे investor जो जो जिनने बहुत कुछ समझता है उससे भी ज्यादा अच्छा आप शायद निवेश में कर पाएंगे क्यूंकि investing simple रखने से आपके advantage में आता है आप जितना complicated करने की कोशिश करेंगे उतना शायद आप ना समझ पाएंगे कि पैसा कहा निवेश हो रहा है ना उसे track कर पाएंगे तो निवेश को clean simple रखें बहुत कम से कम चीज़े कीजे और जो समझ की उतनी ही कीजे अगर आप इतना सा भी कर पाएंगे तो शायद आपकी financial discipline बहुत ही सही माइनों में जैसे आपकी होनी चलिए वैसी होगी जी बिल्कुल कीतन दूसरा जो सवाल था कि हम दिवाली पर तो अपने परिवार वालों को गिफ्ट सो देते ही है लेकिन इस साल अगर cash के बजाए या अन्य गिफ्ट के बजाए हम financial गिफ्ट देने की सोचे तो ऐसी कौन सी financial गिफ्ट है जो आप recommend करेंगे आज तो आप बहुत सारी चीजे या तो गिफ्ट कर सकते हैं या किसी और investor के बहाप पर invest भी कर सकते हैं जैसे आप stocks गिफ्ट कर सकते हैं आप किसी और के लिए mutual fund units में निवेश कर सकते हैं अगर आपको दिवाली के अफसर पर सोना देना है तो आप किसी को sovereign gold bonds भी दे सकते ह यह दो तीन चीजे अगर आप करें तो आप जिसे गिफ दे रहे ना सिर्फ उन्हें आज प्लीज कर पारें पर अगर वो अगर आपका निवेश संभाल कर रखे होल्ड करें तो compounding की वज़े से उन्हें future में वो काफी ज्यादा helpful हो सकता है तो मुझे ऐसा लग रही बहुत ह अच्छा point आपने race किया है cash देने की जगे पे financial instruments गिफ कीजे उनके लिए भी बहुत अच्छा होता जी आपने काफी सारा advice दिया है अब तक कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए लेकिन इसके अलावा आगर आप हमारे viewers को और कुछ सलहा देना चाहिए कि इस मौके पर क्या ध्यान में रखना चाहिए तो आप क्या कहेंगे सबसे पहले तो एक term insurance होना चाहिए एक medical होना चाहिए उसके बगएर investing मत कीजिए दूसरा पास returns को देखकर investment कीजिए तिसरा इसी कोई भी चीज में investment कीजिए चीज की जांकारी आपको ना हो या आपको ना समझता हो चौथा market को time करने की कोशिश मत कीजिए कि आज बेच देता हो नीचे गिरेगा तब खरीब दुबा दिगगत से दिगगत लोग market में यह नहीं कर पाते और पाचवा सबसे important मुझे ऐसा लग रहा है as a retail investor आपके हाथ में सिर्थ दो चीज़े है ज्यादा से ज्यादा पैसा निवेश कीजिए और जितने समय के लिए रख सकते हो उतने समय के लिए निवेश करे रखे अगर ये दो ही चीज़ आपके हाथ में as a retail investor तो उसे capitalize करने की कोशिश कीजिए उसी से आप उसी से आप financial discipline और financial independence तक जल्गी पहुच पाएं बिलकुल खीरतन यही पर show समाप्त करते हैं खीरतो